Hey everyone, welcome back to my YouTube channel twinkling vimi. So friends, कैसे हो आप सब लोग? आज मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ नेपाल की फेमस सेल रोटी के बारे में। तो चलो जानते हैं कैसे बनाई जाती है ये। सो फ्रेंड्स, अब हम चावल के आटे का बैटर तैयार कर लेंगे। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा घी और थोड़ी सी चीनी। अगर आप लोगों को मीठा पसंद ना हो तो आप चीनी को अवॉइड कर सकते हैं, बट बिना चीनी के सेल रोटी का मज़ा ही नहीं है। और अब हम अपने मिक्सचर को देखेंगे कि ये अच्छे से रेडी है या नहीं, और एक ट्राई करेंगे कि शेप अच्छे से इसकी बनेगी या नहीं। सो अब हमारा जो ये मिक्सचर है बहुत अच्छे से रेडी है और अब हम सेल रोटी को दिखाते हैं कैसे बनाई जाती है। सो आप देखिए, अब हमने ले लिया है और हम कढ़ाई पर इस सेल रोटी को डालेंगे। और जो ये बीच में आप हैवी बर्तन देख रहे हो, ये इसलिए रखा जाता है ताकि जो हमारी रोटी है वो आपस में चिपक ना जाए, मिक्स ना हो जाए। एक शेप देने के लिए ये रखी जाती है ताकि गोलाई इसकी बहुत अच्छी से आ जाए। और जब तक ये दोनों तरफ गोल्डन नहीं हो जाता इस रोटी का कलर, तब तक हम इसको नहीं निकालते। और आप देख सकते हो फ्रेंड्स, हमारी सेल रोटी रेडी है। और देखने में लगता है बहुत इजी है, बट जो बनाता है ना उसको पता है कितना टफ है इसे बनाना। और फ्रेंड्स, आप इस सेल रोटी को आ, किसी भी chutney कह लो, और मूली का अचार होता है हमारे यहाँ बहुत फेमस होता है, और सूखी सब्जी आलू की, और ये जो सेल रोटी है हमारे हर फेस्टिवल में बनाया जाता है, बहुत ही टेस्टी होती है। सो गाइज़, मैं कहूँगी आप ज़रूर ट्राई करना। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ ज़रूर लाइक करना और शेयर करना मत भूलना। जय नेपाल।